नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, कूटनीति में एक तरफ युद्ध है और एक तरफ नजर आ रहा है कि किस तरह से Iran की महिलाएं और महिलाओं के साथ खड़े Iran के पुरुष बहुत मजबूती से बहुत बुनियादी अधिकार की मांग कर रहे हैं। वे Hijab से मुक्ति चाहते हैं, वे जिंदगी और आज़ादी के तराने गा रहे हैं और वहीं उनके ऊपर बहुत तेजी से दमन ढाया जा रहा है और इस दमन के खिलाफ उनकी आवाज़, उनका प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन पूरी दुनिया देख रही है। और इसके साथ-साथ इस विरोध विद्रोह में बहुत सी ऐसी ताकतें भी हैं, अमेरिका और अमेरिकी साम्राज्यवादी ताकतें जो फायदा उठाने के फिराक में हैं, लेकिन Iran की औरतें न रुकने का नाम ले रही हैं, न झुकने का नाम ले रही हैं और निश्चित तौर पर उनका यह हौसला सलाम करने लायक है। और इसी के साथ-साथ दिखाई दे रहा है कि किस तरह से फ्रांस में भी विरोध प्रदर्शन बहुत तेज हो रहे हैं। वामपंथ के नेतृत्व में जो विरोध प्रदर्शन हुए हैं, जिस तरह से इन्फ्लेशन बढ़ा है, जिस तरह से जीना बहुत महंगा हो रहा है, उसमें बड़े पैमाने पर फ्रांस के बुद्धिजीवी भी साथ आए हैं। साठ से अधिक बुद्धिजीवियों ने साइन किया है और उसमें इस साल का जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है साहित्य का, उन्होंने भी हस्ताक्षर किया है और कहा है फ्रांस की सरकार से कि वे तमाम दमनकारी कदम वापस ले, जनता को राहत पहुंचाए। आज पड़ताल दुनिया भर में हम चर्चा करेंगे सिर्फ Ukraine युद्ध की, क्योंकि एक बात बहुत साफ दिखाई दे रही है कि Ukraine युद्ध लगातार बढ़ता जा रहा है और जिस तरह से यह विभीषिका बढ़ गई है, क्या Nuclear war का खतरा हम पर, दुनिया पर मंडरा रहा है? कितना है यह खतरा सच्चा? प्रबीर, जिस तरह से Ukraine में चीजें बिगड़ रही हैं और ख़ास तौर से जिस तरह से ब्रिज पर हमला हुआ और उसके बाद Ukraine के शहरों पर हमला तेज हो गया, तो उससे ऐसा लगता है कि स्थिति बहुत तेजी से खराब हो रही है। ये अचानक इतनी तेजी से स्थितियां क्यों बिगड़ी?
देखिए, इसमें जो साफ बात यह है कि रूस बहुत पहले ही कह चुका है कि अगर Kerch bridge में हमला होगा तो इसको हम बहुत सीरियसली लेंगे। तो ये साफ है कि अभी तक रूस Ukraine को शहरों को, ये तो उनकी इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को उस तरह से अटैक नहीं कर रहा था। एक दो बार उसने किया भी है, पर बड़े पैमाने पे इनकी इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और शहरों पे अटैक उसने किया नहीं था। तो ये लोगों की समझ था कि रूस की शायद अब मिसाइल्स है ही नहीं, इनके पास स्टॉक ख़त्म हो गया। ये भी काफ़ी प्रचार हो रहा था कि रूस के पास स्टॉक नहीं है मिसाइल्स की, इसीलिए सब नहीं कर रहा है। युद्ध में उनकी हालत ख़राब हो रही है और इसका तस्वीर ये भी दे रहे थे कि पीछे घट रहे हैं, छोड़ रहे हैं।
कि वो पीछे आ रहे हैं और ये सारे इलाके छोड़ रहे हैं।
अब ये इलाके क्यों छोड़ रहे हैं, उसका नतीजा क्या होगा, वो हम पिछले बार बातचीत कर चुके थे। और उसका अहमियत अगर देखें तो स्ट्रेटेजिक तौर पे रूस का अगर लक्ष्य ये है कि Ukraine की सेनाओं को ध्वस्त करना है, टेरिटरी इतना मकसद उनका नहीं है, उनका जो टेरिटरी वो चाहते थे ज़्यादातर वो ले चुके हैं। तो इसीलिए Kerch bridge का हमला एक ट्रिगर था उनके लिए दिखाने का कि अगर आप ये काम करोगे तो हमारे पास भी औजार है, हम भी ऐसे चीज कर सकते जो आम Ukraine की जनता के हित में नहीं होगा।
लेकिन ये बताएँ कि Kerch bridge इतना इंपॉर्टेंट, इतनी अहमियत रूस के लिए क्यों रखता है?
देखिए, ऐसा है कि Kerch bridge जो है उनका क्राइमिया और रूस की जो ज़मीन है, टेरिटरी है, उससे डायरेक्ट लिंक है।
जी।
अभी उनके पास एक और एक लैंड रूट है जो कि अब मारियापोल वगैरह जगहों से लेके भी वहाँ वहाँ रीच कर सकते हैं, पर Kerch bridge डायरेक्ट लिंक है क्राइमिया और रूस की टेरिटरी का। तो ये Kerch bridge स्ट्रेटेजिक तौर पे क्राइमिया के लिए बहुत अहमियत रखती है और ख़ास तौर से क्राइमिया की अहमियत हम अहमियत हम पहले भी बातचीत कर चुके हैं कि सेवास्टोपोल उसका सिर्फ एकमात्र वार्म वाटर पोर्ट है कि 12 महीना वो पोर्ट वो इस्तेमाल कर सकते।
जी।
तो इसके लिए डिफेंस के लिए वो सेवास्तोपोल नेवल बेस उनके लिए बहुत अहमियत रखती है और ख़ास तौर से मेडिटेरेनियन का एक्सेस, वहाँ से लेकर सीरिया का एक्सेस, सब जो है उनका देख, देख, देख सकते।
जो नक्शे में बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि ये जो सारा इलाका है वो कितना आपस में गुथा हुआ है और क्या-क्या उसकी इम्पोर्टेंस है।
सही बात है, ब्लैक सी, उसके बाद मेडिटेरेनियन सी से लेकर अटलांटिक तक जाने का रास्ता सेवास्तोपोल नेवल पोर्ट से उनको आ, हाँ, विंटर में मिलता है।
मिलता है।
समर में तो नॉर्दर्न सीज भी जो हैं आपके, वो बर्फ़ वहाँ नहीं होता, तो वहाँ से भी वो कर सकते हैं। इसीलिए सेवास्तोपोल एक वार्म वाटर पोर्ट के नाते इसकी बहुत अहमियत रही है। और क्राइमिया के साथ Kerch bridge उनको लिंक करता है और इसीलिए उस पर काफ़ी खर्चा किया, मेरे ख्याल से चार पाँच पे छः बिलियन डॉलर उस पर खर्चा हुआ बनाने के लिए। और ये उनके लिए एक साफ उन्होंने बहुत पहले से चेतावनी दे चुके हैं कि Kerch bridge का हमला बड़ी भारी पड़ेगी अगर Ukraine वो करता है। तो Ukraine सिर्फ Kerch bridge पे हमला ही नहीं किया, उसका एक हिस्सा उड़ा दिया और उसके साथ साथ पोस्टल स्टैम्प भी उन्होंने इशू किया, ये कह, ये दिखाने के लिए कि हमने किया है, देखो क्या करोगे तुम,
हम्म। हम्म, मतलब ये उसे गर्व से उसे क्लेम किया कि ये सब कुछ हमने किया है।
क्लेम किया। तो ये जब आप स्टैम्प दे के आप उसको दिखाएंगे कि देखो हमारी कितनी बड़ी जीत है, हमने Kerch bridge को उड़ा दिया, तब उसका प्रतिक्रिया होगा। पर Kerch bridge पे इतना बड़ा उन्होंने नुकसान भी नहीं कर पाए, क्योंकि Kerch bridge को जो कंस्ट्रक्शन है उस पर कॉलम्स को अगर आप गिरा देंगे तो उसको पुनर्स्थापना करने में वक्त लगेगा। पर उन्होंने एक सेक्शन को जो उड़ा दिया, और कैसे उड़ाया उस डिस्कशन में हम नहीं जाना चाहते हैं, तो सेक्शन को जब उड़ा देते हैं तो ये सेक्शन बाय सेक्शन रिप्लेस करना काफ़ी आसान है। तो इसीलिए छः आठ बारह घंटे में Kerch bridge फिर चालू हो गया, दोबारा चालू हो गया है।
दोबारा से शुरू कर दिया गया। हाँ,
तो उसमें नुकसान तो हुआ है, इस पर कोई दो राय नहीं है। हो सकता है ट्रैफिक इसमें आधी हो जाएगी, ये भी हो सकता है।
लेकिन डिप्लोमेटिक नुकसान तो बहुत हो गया ना।
डिप्लोमेटिक नुकसान कौन इसको क्या मानता है तो अलग बात है, पर इस पे जो हम जो प्रतिक्रिया रूस की रही है उसमें देख, ये देखने को मिलता है कि मिसाइल जो कह रहे थे, इनके मिसाइल का स्टॉक खत्म हुआ हो गया है, इसीलिए अटैक नहीं कर रहे हैं। वो दिखाया था ये रूस जानबूझ के इसका आक्रमण नहीं कर रहा था, क्योंकि देखिए Ukraine को जनता का अगर सहमति नहीं होगी तो युद्ध बंद करना संभव नहीं है। रूस का जो स्ट्रेटेजिक एम्स है, डोनबास, लुगांस्क, क्राइमिया लेके, वो करीब करीब
ये जो पूरा इलाका है रूसी बोलने वाले लोगों का, और पहले से वहां पे एक मूवमेंट भी इस तरह इस तरफ चल रहा था लंबे समय से।
रूसी बोलने रूसी बोलने वाले लोगों के एक्चुअली इलाका और भी बड़ा है, पर मुझे नहीं लगता कि रूस पे इतना बड़ा स्ट्रेटेजिक उनका लक्ष्य है कि वो पूरा इलाका ले लेंगे। पर एक इलाका जो वो ले चुके हैं, इसके बाहर जाएंगे नहीं जाएंगे प्रश्न चिन्ह है इस वक्त। पर क्राइमिया उनके लिए स्ट्रेटेजिक अहमियत रखता है सेवास्टोपोल लेके। और इनके जो समझ था कि वो पीछे हट रहे हैं, उनके पास अस्त्र नहीं है, हमारे अभी बड़े सपोर्ट आ रहा है अमेरिका से, यूके से, यूरोप के दूसरे देशों से, नेटो को पूरा पूरा समर्थन हमें कर रहा है, तो ये जंग हम चला सकते हैं कि पैसा और किसी का, मिसाइल्स और किसी का, लोक बल हमारा, ये अगर करे तो रूस परास्त हो जाएगा, वो पीछे हट जाएगा, पूरा ज़मीन शायद हम ले पाएंगे फिर से।
नेटो पूरा का पूरा समर्थन में ही है।
ये सब जो उनकी कल्पना थी, रूस ने दिखाया कि उसके पास अभी भी अस्त्र है, मिसाइल्स है वो इस्तेमाल करने के लिए। और अब जो हम जानते भी हैं कि वो तीन लाख और जो सेना रिजर्विस्ट है, रिजर्विस्ट है, भर्ती नहीं कर रहे हैं, ये रिजर्विस्ट है, कभी भी कॉल अप कर सकते हैं।
भर्ती, हाँ, रिजर्व, हम्म हम्म
अमेरिका भी यही करता है, रिजर्विस्ट को आप कभी भी किसी जंग में आपको कॉल कर सकते हैं, इसीलिए उनको रिजर्विस्ट बताया जाता है, वो रिजर्व्स है, तो उनको वो कॉल अप किए हैं तीन लाख करीब।
हम्म हम्म
तो उसका कैसे कहाँ डिप्लॉयमेंट होगा वो देखने की बात है।
हम्म।
पर इस, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर इंडस्ट्रियल स्केल वॉर जो अभी दिखाई पड़ रहा है हो रहा है, इस पे रूस के पास उनका भंडार जो है खाली नहीं है और उनकी इंडस्ट्रियल कैपेसिटी भी कम नहीं हुआ है, तो ये युद्ध काफ, काफ़ी लंबा चलाने की स्थिति में रूस है। नेटो कितना लंबा चला पाएगा वो डिपेंड करेगा उसकी अंदरूनी सपोर्ट कैसा है और उनकी स्टॉक्स की क्या हालत।
जी, और इसमें ये भी दिखाई दे रहा है कि नेटो ने दोबारा जिस तरह से प्रेशर और रूस के हमले के बाद जो मिसाइल हमला किया है Ukraine के शहर पर, तो बेलारूस पर दबाव की सैंक्शंस की बात है, मतलब एक अपना दूसरे ढंग का डिप्लोमेटिक प्रेशर सीधे सीधे नेटो ने भी बढ़ा दिया है।
अब बेलारूस के ऊपर प्रेशर बढ़ा के रूस पर तो असर नहीं पड़ने वाला है, सीधी सी बात है, क्योंकि रूस पर प्रेशर डालने की औजार उनके पास बचा नहीं है। तेल और गैस की प्रेशर था, वो भी करीब करीब खत्म है। अब नॉर्थ स्ट्रीम जब तो उन्होंने पाइपलाइन उड़ा दिया, इसके बाद और क्या प्रेशर डालेंगे। हालांकि एक पाइपलाइन का अभी भी एक पाइप वहां पर है, नॉर्थ स्ट्रीम टू का एक पाइपलाइन अभी भी है, पर उसका भी वहां से गैस भेजना वगैरह लगता नहीं इस वक्त कोई राजनीतिक संभावना है।
टू का। हम्म।
तो इसको देखते हुए इनकी कोई प्रेशर रूस पे इस वक्त है नहीं। बेलारूस पे कितना प्रेशर डालेंगे देखने की बात है, पर रूस पे खास कोई प्रेशर डालने का और औजार इनको नहीं बचा है। पर रूस के पास अभी भी हथियार है, वो युद्ध में दिख रहा है और उसके साथ साथ तेल और गैस की हथियार अभी भी रूस पे है।
जी। जी। जी, और इस संदर्भ में जिसे लेकर बहुत बड़े पैमाने पे चिंता भी व्यक्त की जा रही है, भारतीय मीडिया सहित जो पश्चिमी मीडिया है वो लगातार एक ही ढंग की खबर दिखा रहा है कि कभी भी रूस परमाणु युद्ध, nuclear war शुरू कर सकता है, और इसे लेकर अलग-अलग ढंग से कयास, अलग-अलग ढंग से ग्राफिक ग्राफिक पिक्चर्स जो हैं जनता के बीच परोसे जा रहे हैं कि रूस किस तरह से बड़े संहार की तैयारी कर रहा है। और बाइडन का भी ये कहना, अमेरिकी राष्ट्रपति का भी ये कहना कि ये आशंका जताना कि ऐसा हो सकता है, ये कितनी आशंका जमीन पर होती दिखाई दे रही है आपको?
देखिए, इंसान का कोई प्रेडिक्शन तो हो नहीं सकता है। ज़ेलेंस्की अभी अभी ये भी मांग किया कि न्यूक्लियर अस्त्र रूस पे प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक में इस्तेमाल की जाए, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं हो रही है खास, ठीक है ना, वो दब गया। सवाल ये है कि पुतिन का जो स्टेटमेंट था जिसके ऊपर इतना बड़ा कैंपेन चल रहा है, वो था कि रूस की अस्तित्व अगर खतरे में आएगा तब कोई भी औजार इस्तेमाल कर सकते, कोई भी अब वेपन यूज कर सकते, कोई भी।
कोई भी, कोई भी पर
ये स्टेटमेंट अमेरिका का जो कहते हैं उनका डिफेंस स्ट्रेटेजी डॉक्यूमेंट जो है न्यूक्लियर पॉस्चर रिव्यू में लिखा हुआ है। तो ये पहली बार कोई देश नहीं कह रहा है, ये सबसे पहला देश जो बार आगे बढ़ के ये चीज कहा है ये अमेरिका है। ये भी कहा है,
कि अगर हम हमारे अस्तित्व पे या हमारे देश पे हम
अस्तित्व की बात नहीं है, हमारे ऊपर अगर कोई ऐसा हमला की संभावना हो जो वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन समझते हैं, चाहे केमिकल हो चाहे वेपन हो, न्यूक्लियर वेपन हो, तो हम प्रिएम्प्टिव तौर तो, तौर पे, रिएक्शन नहीं, प्रिएम्प्टिव तौर पे हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो न्यूक्लियर वेपन्स का जो नो फर्स्ट स्ट्राइक की घोषणा डिमांड करते हैं, जो भारतवर्ष भी कर मान लिया है, चीन भी मान लिया है, अमेरिका कभी नहीं माना। और उसके पॉस्चर रिव्यू में लिखा हुआ है कि हम पहला न्यूक्लियर अस्त्र इस्तेमाल करते हैं, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन use कर सकते हैं अगर हमें लगता है कि हमारे ऊपर कोई बड़ा हमला होने वाला है।
जी। बड़ा हमला होने वाला है।
तो इसीलिए ये तो क्या कहते हैं, ये जो पुतिन ने कहा है तो उनकी डॉक्यूमेंट्स में है, तो कोई नई चीज तो इस तरह से है नहीं। ये मैं समझता हूं दोनों तरफ से ये गलत है, क्योंकि न्यूक्लियर धमकियां नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही है, न्यूक्लियर धमकियां होनी नहीं चाहिए।
तो न्यूक्लियर धमकी मतलब तो ये है कि दुनिया के खात्मे की तरफ बढ़ जाना।
बढ़ना। सवाल ये है कि न्यूक्लियर धमकियां इस तरह से जो दी जाती है, ये तो अमेरिका कई बार दे चुका है और अपने डॉक्यूमेंट्स लिखा हुआ है। तो पुतिन कोई नया नई बात नहीं कर रहा है। इसकी अमेरिका की इस बात पे इज्जत होती अगर वो कहे हम कभी भी नो फर्स्ट स्ट्राइक करेंगे, कभी भी पहला न्यूक्लियर बॉम्ब हम नहीं इस्तेमाल करेंगे। अगर ये अमेरिका कहने के लिए तैयार है तो बुलंदी से ये कह सकता है पुतिन का ये स्टेटमेंट गलत है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। नहीं तो ये स्टेटमेंट एक मामूली सा स्टेटमेंट है जो अमेरिका दसियों बार कर चुका है, और इसके ऊपर ये कैंपेन करना कि पुतिन ने न्यूक्लियर धमकी दी है, क्या रूस के अस्तित्व इस वक्त खतरे में है?
हम्म।
अगर वो कहेंगे कि न्यूक्लियर रूस की अस्तित्व खतरे में है, Kerch bridge उड़ा दिया न्यूक्लियर, उसका रूस का अब अस्तित्व खतरे में है, तब अलग बात है, पर ये तो हास्यास्पद बात है। न्यू कभी भी कोई भी ऐसी हमें चीज नहीं दिखाई पड़ रहा है जिससे हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियर अस्तित्व रूस के अस्तित्व खतरे में है।
कि रूस रूस जो है अस्तित्व खतरे में है।
तो पुतिन नेटो को ये चेतावनी दे रहा है कि आप अगर इस तरह से आओगे रूस के खिलाफ जिसमें हमारे अस्तित्व खतरे में पड़ेगा, तो भूल मत जाइए कि हमारे पास भी न्यूक्लियर अस्त्र है। तो ये चेतावनी नेटो पे है, ये Ukraine पे नहीं है, क्योंकि ये कैंपेन कर रहे हैं ना कि रूस की सेनाएं पीछे हट रही है, रूस हार के कगार पे है।
जी। हम्म।
अरे भाई जरा मानचित्र खोल के देख ले, लड़ाई कहाँ हो रही है, रूस में नहीं हो रही है।
हम्म।
तो इसीलिए रूस की अस्तित्व की बात जो है, पुतिन साफ साफ नेटो को चेतावनी दे रहा है कि आप इस जंग में मत आओ, अगर आओगे तो जो खतरा है दोनों के लिए बढ़ेगा। मुझे लगता है इस तरह से देखना चाहिए।
हम्म।
देखिए, एक चीज में अमेरिका और नेटो बहुत आगे है, वो है कैंपेन में, पब्लिसिटी में और मीडिया का इस्तेमाल करना।
पूरी की पूरी अवधारणा बनाना, अपने तरह की खबरें देना।
क्योंकि दुनिया की जो भी न्यूज़ आती है आजकल, वो आती है पीट आपका जो न्यूज़ क्या कहते हैं, न्यूज़ ब्यूरोज है, दुनिया को जो खबर देती है, वो सब उनके हाथ में है, चाहे रॉयटर हो, चाहे और भी एएफपी हो, जितने सारे ऐसे हैं जिससे हम लोग भी खबर लेते हैं, जिससे इंडियन न्यूज़पेपर्स को भी खबर आती है।
हम्म। जी। और युद्ध में सबसे बड़ा संकट यही है कि आपका सोर्स क्या रहेगा, हम और आप खबरें कहाँ से पाएंगे और खबरें कहाँ से दिखा सकते हैं, क्योंकि
अगर रूस की चैनल को कोट करेंगे कहेंगे रूसी दलाल है, अगर अमेरिका रॉयटर्स को कोट करेंगे कहा बिल्कुल सही है, तो रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी है। तो ये जो एक चीज़ है, इसीलिए पीटीआई बना था हिंदुस्तान ने, जब पीटीआई बनाया था इसीलिए बनाया था कि हमारी इंडिपेंडेंट न्यूज़ एजेंसी होनी चाहिए। वो सब इस वक्त ख़त्म है। पीटीआई भी सोर्स करता है अभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जितने खबरें हैं सोर्स करता है रॉयटर्स से और इस तरह की एएफपी वगैरह से। तो इसीलिए हमारे पास भी जो खबर आती है इंडिपेंडेंट खबर तो है नहीं, तो इसीलिए मैं युद्ध का इस तरह से विश्लेषण नहीं करता हूं कि हमको सब कुछ मालूम पीछे हो गया,
जी। कि ये ये आगे हो गए और वो पीछे हो गए, ये जमीन पे आगे हैं, वो जमीन पे पीछे हैं।
क्योंकि जब तक हमारा रिपोर्टर नहीं होगा, इंडिपेंडेंट रिपोर्टर्स नहीं होंगे, इंडिपेंडेंट खबर के सूत्र नहीं होंगे, तब तक युद्ध पे एक अवधारणा बताना इस तरह का गलती हो, गलत होगा।
जी। लेकिन एक बात तो साफ दिखाई दे रही है प्रबीर की युद्ध लगातार बढ़ने की तरफ ही अग्रसर है और उसकी जान माल का नुकसान और तनाव, क्योंकि अब कोई ऐसा रास्ता नहीं रह, दिखाई दे रहा है कम से कम पिछले दो महीने से जहां पर कुछ वार्ता हो सके, कोई हल निकल सके। तो मुझे लगता है कि हल निकलने के बजाय लगातार वॉर जो है स्केल अप कर रही है।
देखिए, जिसको कहते हैं ऑफ रैंप, क्या बड़ा ऊपर ऊपरी दिशा में जो दोनों की प्रगति है, नेटो की और रूस की, कोई ऑफ रैंप है क्या? इससे निकल के और कहीं जाने का संभावना है क्या? इस वक्त नजर नहीं आती। पर यह भी है, जब तक ब्रिंकमैनशिप आखिरी कदम पे नहीं पहुंचेगा शायद कोई पीछे नहीं हटेगा। सवाल है कि लड़ाई युद्ध में जो है वो एक पहलू है, दूसरी पहलू क्या है, इकोनॉमिक वॉर, एनर्जी वॉर, वो जो चल रहा है उसको अगर देखें तो अंतर्राष्ट्रीय इकोनॉमी भारतवर्ष को लेकर हर इकोनॉमी का सामने एक क्राइसिस नजर आता है वो क्राइसिस बढ़ रहा है।
जी। और लगातार बढ़ रहा है,
और जिसमें दो चीज है, एक तो है कि आर्थिक स्थिति क्या है, जैसे हमारे यहाँ पर रुपया का कीमत घट रहा है, हाँ, डॉलर बढ़ रहा है, पर अमेरिका में गैस की, ऑयल की प्राइस भी बहुत बढ़ चुका है, वहां पर नौकरियां खत्म होने की संभावना है।
लगातार गिर रहा है। जी। हम्म।
तो इन्फ्लेशन,
फ्रांस में प्रोटेस्ट हो रहे हैं कि आपने इतनी महंगाई कर दी है, इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा यूरोप में बना हुआ है।
क्योंकि एनर्जी का कॉस्ट बहुत बढ़ गया, बिजली का कॉस्ट बहुत बढ़ गया और उस पर उनकी एनर्जी मार्केट की भी प्रॉब्लम है जो पूरी गैस की प्राइस से लिंक्ड है, जिसमें एनर्जी कंपनियों को बहुत मुनाफा हो रहा है, पर उसके साथ साथ एक जेन्युइन प्रॉब्लम है कि उनके पास ईंधन नहीं होगा विंटर के लिए।
जी।
लोग, लोगों की, क्योंकि कंपनियां बंद हो रही है, लोगों की रोजगार के लिए प्रॉब्लम है। तो ये सब देखते हुए लोग सड़क पे उतर रहे हैं धीरे धीरे।
जी।
अभी भी जनमत इस तरह से नहीं बढ़ा है कि युद्ध को खत्म करो, युद्ध को खत्म करो, क्योंकि अगर शांति चाहिए तो रूस का जो कहना है कि हम तो Ukraine के साथ लड़ाई के एक दो महीने के अंदर ही एक शांति समझौते पे आ चुके थे, पंद्रह बिंदु बन चुके थे, एक बिंदु पे शायद तब तक बातचीत चल रही थी।
कि युद्ध को रोक सकें आप। पंद्रह बिंदु बन चुके थे। सहमति हाँ नहीं थी।
तो ज़ेलेंस्की की सरकार भी उस उस पे करीब करीब दस्तखत कर चुका था। वो कह रहे थे अगले महीना यहाँ मिलके हम उसको दस्तखत करेंगे। उसके बीच में अमेरिका और ब्रिटेन टपक पड़ा, बोरिस जॉनसन Ukraine गया, इसके बाद से बंद हो गया। तो शांति की अगर दिशा में बढ़ना है तो सीधी सी बात है कि रूस को दो चीज़ चाहिए। एक तो है कि रूसी जनता जो बोलने वाले या उनकी जिस रूसी नस्ल मानते हैं, उन डॉनबास पोर्शन में उनकी सिक्योरिटी अब जो है वो पहले की बात थी सेल्फ डिटर्मिनेशन, अब है कि सेल्फ डिटर्मिनेशन हो चुका है रूस का अंश है।
जो डॉनबास वाला पूरा, हम्म, अब वो उनके साथ आए,
तो एक तो ये ये बात है। दूसरी बात है कि नेटो में Ukraine न जाए और नेटो और ईस्टर्न बॉर्डर्स पे आने का कोशिश ना करे, क्योंकि उसका मतलब है कि मिसाइल्स वगैरह जो वो रूमेनिया
रूस के बिल्कुल बगल में और रूस को निशाना बनाते हुए।
रूमेनिया बना वहाँ बता चुका वहाँ पर ब, ब, बसाया है, पोलैंड में बसाया है, जिसपे फर्स्ट स्ट्राइक की क्षमता है, ये सब जो चीज़ें हैं बंद करें।
जी।
तो ये नेटो और रूस के बीच में है, Ukraine और रूस के बीच में बहुत पहले ही शायद चीज़ें ख़त्म हो जाती अगर उस वक्त अमेरिका और ब्रिटेन ब्रितानिया उसमें हस्तक्षेप नहीं करता।
जी, तो अब तो खाली हम ये देख सकते हैं कि आगे कोई रास्ता निकलेगा कि नहीं निकलेगा। अभी तो वो रास्ता दिखाई नहीं दे रहा और लग रहा है कि युद्ध अभी और भयावह होगा।
देखिए, जनता के ऊपर डिपेंड करता है कि शांति अपने आप नहीं आती जब तक जनता सड़क पे नहीं उतरती। पहले भी ये हमारा इतिहास रहा एटीज़ में, अभी भी वही इतिहास होने वाला है, पर पीस मूवमेंट बहुत कमज़ोर रहा है।
जी।
क्या यूरोप में आगे बढ़ेगा, ये देखने की बात।
जी, शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि एक बार जब युद्ध छिड़ता है, दो देश जब भिड़ते हैं, तब युद्ध कब खत्म होगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। और Ukraine युद्ध सिर्फ दो देशों के बीच में नहीं है, यह बात आज की तारीख में बहुत साफ है। दरअसल यह युद्ध Ukraine के माध्यम से रूस और नेटो और अमेरिका के बीच चल रहा है और शायद यही वजह है कि यह लगातार बढ़ता जा रहा है। इसे कम करने के लिए कोई ताकत तैयार नहीं है। ऐसे में बेहद जरूरी है कि हमारा, आपका, दुनिया की जनता का जो जीना मुहाल हो रहा है, संसाधन कम होते जा रहे हैं, वे सब अमन की आस तेज करें, आवाज उठाएं कि युद्ध नहीं, शांति चाहिए। शुक्रिया।